नमस्कार, मैं हूं शिवेंद्र श्रीवास्तव और आप देख रहे हैं shreshth bharat. चौदह नवंबर दो हज़ार तेईस को सुब्रत रॉय सहारा, जो कि सहारा इंडिया परिवार के मुखिया थे, वो चल बसे। उनका निधन हो गया। अस्पताल में उनके निधन के बाद गमगीन परिवार एक तरफ उनके अंतिम संस्कार की तैयारी कर रहा था, दूसरी तरफ हजारों लाखों इन्वेस्टर्स के बीच में ये सुगबुगाहट हो रही थी कि आखिरकार अब क्या होगा, यानी अब क्या होगा उन पैसों का जो तमाम इन्वेस्टर्स के सहारा इंडिया परिवार में जमा है। अब क्या होगा उस पूरे कॉन्ग्लोमरेट का, यानी सहारा इंडिया परिवार का, जो इतने ऊंचाई पर आकर के एक तरीके से रुक सा गया है। अब सबके मन में सवाल यही है कि आखिरकार सहारा इंडिया परिवार आगे बढ़ेगा, रहेगा या ख़त्म हो जाएगा। आज हम इन्हीं सारे सवालों का जवाब देंगे और बताएंगे कि कैसे उनका पैसा वापस मिल सकता है, साथ ही साथ सहारा इंडिया परिवार का आने वाले दिनों में भविष्य क्या होने वाला है। दरअसल सुब्रत रॉय सहारा के जाने के बाद ये सवाल इसलिए उठ रहा है क्योंकि सालों से कानूनी लड़ाई चल रही है और सेबी के पास पच्चीस हजार करोड़ रुपए जमा है। ये पैसे वो हैं जो बताए जाते हैं उन तमाम इन्वेस्टर्स के हैं जो इंतज़ार कर रहे हैं कि कब कानूनी लड़ाई खत्म होगी और उनका पैसा वापस मिलेगा। ऐसे में उनके मन में ये भी संदेह है, क्या सुब्रत रॉय सहारा श्री के जाने के बाद उनका पैसा फंस जाएगा, क्या सरकार उनका पैसा वापस करेगी या फिर ये कंपनी पूरी तरह से डूब जाएगी। सवाल उठने भी लाजमी है क्योंकि कानूनी लड़ाई के दौरान तमाम ऐसे उतार चढ़ाव आए हैं जिसमें कई बार इस बात पर सवाल उठे हैं कि क्या सुब्रत रॉय सहारा की मंशा उनके पैसे वापस करने की नहीं थी, क्या सरकार नहीं चाहती कि लोगों के पैसे वापस मिले, इसीलिए इतने सालों से इतने हजार करोड़ जमा होने के बाद भी इस बात की पुरजोर कोशिश नहीं हुई कि इन्वेस्टर्स के पैसे वापस मिल सकें। कई सालों से, करीब तीस चालीस सालों से हजारों करोड़ रुपए छोटे छोटे अमाउंट के रूप में इनके अकाउंट में जमा होते रहे और अब जब बारी वापसी की है तो ऐसी ऊहापोह की स्थिति बनी हुई है कि हर कोई बस यही सवाल कर रहा है, क्या उनके पैसे डूबेंगे या वापस मिलेंगे। दरअसल जब कानूनी लड़ाई शुरू हुई तो सबसे पहले गाज गिरी उन अकाउंट्स पर जिनमें पैसे जमा किए गए थे। सहारा के वो अकाउंट जिनमें दो बड़ी कंपनियों के जरिए पैसे जमा किए गए थे, ऐसे इन्वेस्टर्स थे करीब तीन करोड़ और अमाउंट जमा हुआ था सत्रह हजार करोड़ रुपए। दरअसल साल दो हज़ार ग्यारह में सहारा समूह की दो कंपनियां Sahara India real estate corporation limited और Sahara housing investment corporation limited, इन कंपनियों के जरिए सहारा परिवार ने इन्वेस्टर से पैसे लिए और तीन करोड़ निवेशकों से सत्रह हजार करोड़ रुपए जमा किए थे। इन्हीं पर सेबी ने रोक लगाई और इसके बाद वो पैसा एक तरीके से सेबी के अकाउंट में कोर्ट की निगरानी में जमा हो गया। अब इन्हीं पैसों की बात है और साथ ही साथ बात इसकी है कि सहारा इंडिया परिवार का क्या अंजाम होगा।
तो सबसे पहले हम आपको ये बताते हैं कि सहारा इंडिया परिवार का क्या अंजाम होने वाला है। दरअसल सुब्रत रॉय सहारा एक ऐसे एम्पायर को रूल कर रहे थे जिसमें उनके बेहद करीबी, बेहद विश्वास पात्र और मजबूत लोग लगातार उनसे जुड़े हुए थे। और ये वो लोग थे ओ पी श्रीवास्तव, डी के श्रीवास्तव और तमाम ऐसे डायरेक्टर्स जो कि आज से नहीं बल्कि बीसों साल से, जब से ये समूह एग्जिस्टेंस में आया था तब से उनके साथ काम कर रहे थे। सुब्रत रॉय सहारा को शायद इस बात का अंदेशा हो गया था कि इस बार उनकी बीमारी ऐसी है कि उनकी जान शायद न बचे या फिर लंबे समय तक उनको इलाज की जरूरत पड़े और ऐसे में उनको समूह की देखभाल करने का मौका नहीं मिलेगा। लिहाजा अपनी मौत से चंद दिनों पहले उन्होंने एक चिट्ठी जारी की। ये दिन था सात नवंबर दो हज़ार तेईस। चौदह तारीख को उनकी मौत हुई, लेकिन उससे पहले उन्होंने एक चिट्ठी जारी की जिसमें उन्होंने साफ तौर पर लिखा कि वो कुछ ऐसी व्यस्तताओं में फंसे हुए हैं जिसके चलते शायद समूह के तमाम क्रियाकलापों पर ध्यान न दे पाएँ, इसलिए आज से सारा जिम्मा ओ पी श्रीवास्तव, जो कि उनके बेहद करीबी, विश्वास पात्र और सबसे मजबूत अधिकारी हैं, उनको जिम्मेदारी दी जाती है। उस जिम्मेदारियों में एच आर की पॉलिसी से लेकर अपॉइंटमेंट और नौकरी से निकाले जाने तक, इसके अलावा जितनी भी देनदारियां हैं नए अकाउंट्स की या फिर कोर्ट के केसेस हैं या फिर तमाम और ऐसी भी जितनी चीज़ें हैं जिनका फैसला ऊपर का मैनेजमेंट लेता है, वो सारे फैसले लेने के लिए ओ पी श्रीवास्तव को अधिकृत किया जाता है। ओ पी श्रीवास्तव वही शख्स हैं जिन्होंने सुब्रत रॉय सहारा के साथ कदम से कदम मिलाया और ऐसे समय पर जबकि कोई साथ नहीं दे रहा था तब भी ओ पी श्रीवास्तव उनके साथ खड़े हुए थे। ये कंपनी सहारा इंडिया परिवार जब शुरू हुई तो वो पायनियर मेंबर थे सुब्रत रॉय के साथ। दो ही लोग शुरुआत में थे, उनमें से एक ओ पी श्रीवास्तव थे। ओ पी श्रीवास्तव पर सुब्रत रॉय सहारा का सबसे ज़्यादा भरोसा था, यहाँ तक कि इतना भरोसा जितना भरोसा शायद अपने बच्चों और अपने भाई तक पर नहीं था। ऐसे में सबसे बड़ा सवाल ये उठता है कि क्या ओ पी श्रीवास्तव इस पूरे एम्पायर को संभाल पाएंगे? क्या लोगों का भरोसा जीत पाएंगे? क्या वो वो पैसे वापस दिला पाएंगे जो इन्वेस्टर्स के जमा हैं? और कानूनी दांवपेच से आखिरकार ओ पी श्रीवास्तव कैसे निपटेंगे? दरअसल ओ पी श्रीवास्तव सहारा इंडिया परिवार में एक ऐसा नाम है जो सबसे ज़्यादा मजबूत ही नहीं, अपने उसूलों के पक्के और धुन के पक्के माने जाते हैं। लगातार वो मेहनत करते रहते हैं। उम्र के इस पड़ाव में भी जिस तरह से सहारा इंडिया परिवार में उनका इन्वॉल्वमेंट है, जितनी वफादारी है शायद ही किसी कार्यकर्ता या कर्मचारी की रही होगी। और ये बात सुब्रत रॉय सहारा अच्छे से जानते थे। एक बड़ी वजह यह भी है कि सुब्रत रॉय के सगे भाई जे बी रॉय, जो कि इस कंपनी में डायरेक्टर थे, तमाम और चीज़ों को देखते थे, लेकिन उनसे कुछ मतभेद थे। सबसे पहले मतभेद तब शुरू हुआ जब सहारा इंडिया परिवार ने हाउसिंग की प्लानिंग शुरू की। ऐसे में तमाम जिलों में, तमाम जगहों पर ज़मीनों का एक्विजिशन शुरू हो रहा था और किसानों और दूसरे लोगों से ज़मीनें खरीद करके सहारा अपने सहारा शहर बना रहा था, सहारा स्टेट बना रहा था। ऐसी मकानों का निर्माण किया जा रहा था जो गरीब लोगों को कम दामों में मुहैया करा सकें या मध्यम वर्गीय परिवार को उन मकानों को खरीदने की ताकत दी जा सके। ऐसे में पता ये चलता है कि इन ज़मीनों के खरीद फरोख्त में बड़ा घोटाला किया जा रहा है और इस घोटाले की जब जांच शुरू हुई तो आखिर में नाम एक आया जो उनके खुद के भाई का था। इसमें सच्चाई क्या है ये तो अंदर के लोग जान सकते हैं, लेकिन हकीकत ये भी है कि इससे डिफरेंसेस पैदा होने शुरू हुए और जेबी राय पर सुब्रत रॉय का भरोसा कम होता चला गया। एक वक्त ये भी आया जब जेबी राय को एक तरीके से ग्रुप में किनारे कर दिया गया। ऐसे में सबसे बड़ी बात सामने निकल के ये आई कि सुब्रत रॉय सहारा अब पूरी तरह से जेबी राय पर भरोसा नहीं कर सकते हैं। दूसरी बात, उनके परिवार के तमाम और भी लोग थे जो इस पूरे एम्पायर को संभालने के लिए आगे आ सकते थे, जिनमें सबसे पहला नाम उनके बेटों का आता था। सीमांतो और सुशांतो रॉय उनके दोनों बेटे हैं जिन पर सुब्रत रॉय पूरी तरह से भरोसा करते हैं। लेकिन सबसे बड़ी बात इस वक्त यह है कि सुब्रत रॉय के जाने से पहले ही कानूनी दांव-पेच ऐसा चल रहा था कि कई कानूनी केसेस में सुब्रत रॉय के दोनों बेटे भी फंसे हुए हैं, उनके नाम हैं और उनके खिलाफ भी जांच चल रही है। कहा यह जाता है कि दोनों ही बेटे देश में नहीं हैं, विदेश में रहते हैं। इसीलिए जब ये सवाल उठ रहा था कि सुब्रत रॉय के अंतिम संस्कार में आखिर दोनों बेटे क्यों नहीं आए, तो उसकी बड़ी वजह यह भी है कि वो यहाँ पर आते तो शायद उन पर कानूनी अड़चन आ सकती थी और विदेश से यहाँ आने में अगर वो कानूनी दांव-पेच में फंस जाते तो शायद लंबे वक्त तक छूट नहीं पाते। इसीलिए उनके दोनों बेटे उनके अंतिम संस्कार में शामिल नहीं हुए। हालांकि उनकी पत्नी अस्पताल से लेकर अंतिम संस्कार तक मौजूद रहीं, क्योंकि उनके खिलाफ कोई ऐसा सीधा केस नहीं है। वो एच आर और दूसरे डिवीजन्स को देखती थी जिसमें पॉलिसी मैटर्स को लेकर स्वप्ना रॉय का इन्वॉल्वमेंट कम था, इसीलिए सेबी के केसेस में स्वप्ना राय का नाम नहीं है। एक बात यह भी है कि सुब्रत रॉय के बाद उनके बेटों में वैसी बात नहीं थी जिसके सहारे इतने बड़े एम्पायर को चलाया जा सके। ना तो उनको फील्ड का भरोसा था, ना ही उन पर लोगों का भरोसा था और ना ही उन्होंने अपनी पर्सनालिटीज़ को ऐसा डेवलप किया जिससे कहा जा सके कि इस ट्रस्ट के बिजनेस में कोई सुब्रत के दोनों बेटों का चेहरा देखकर या उनकी बातें सुनकर अपने पैसे इन्वेस्ट कर दे। और इसके लिए फिर से एक बार नाम आया ओ पी श्रीवास्तव का। केवल यही वजह नहीं है कि ओ पी श्रीवास्तव इस ग्रुप में शुरुआत से जुड़े, बल्कि वजह यह है कि एक एक ब्रांच से लेकर एक एक कार्यकर्ता से मिलने तक, एक एक इन्वेस्टमेंट से लेकर के तमाम पॉलिसी के मैटर तक सुब्रत रॉय के साथ अगर कोई आदमी खड़ा था तो वो थे ओ पी श्रीवास्तव। कई योजनाएं, कई पैराबैंकिंग की स्कीम्स ऐसी थी जो ओ पी श्रीवास्तव की निगरानी में बनी थी। कई ऐसी पॉलिसीज़ बनाई गई जिससे लोगों का भरोसा पैदा हो, कई ऐसे इवेंट हुए, कई ऐसी योजनाएं बनाई गई जो ओ पी श्रीवास्तव की ही then थी। सुब्रत रॉय सहारा भले ही सामने का चेहरा थे, लेकिन इसके पीछे स्ट्रेटजी प्लानिंग और इम्प्लीमेंटेशन का पूरा जिम्मा सालों से ओ पी श्रीवास्तव संभाल रहे थे। और उनका कर्मचारियों पर ही नहीं, कार्यकर्ताओं पर ही नहीं, बल्कि इन्वेस्टर्स पर ऐसा जोर है कि अगर ओ पी श्रीवास्तव कोई बात कहते तो इस ग्रुप में उनकी बात पूरी तरह से सुनी जाती। पूरे ग्रुप में ऐसी कुव्वत किसी की नहीं जो ओ पी श्रीवास्तव की है सुब्रत रॉय के बाद। सुब्रत रॉय सहारा श्री बेशक इस ग्रुप के मुखिया थे और इस ग्रुप में होने के साथ साथ उनकी बात को सर्वोपरि रखा जाता था, लेकिन तमाम ज़रूरी मसलों में अगर वो किसी की राय लेते थे वो ओपी श्रीवास्तव ही थे। इसलिए जाने से पहले उन्होंने अपनी पत्नी, बच्चों और भाई को नहीं बल्कि ओपी श्रीवास्तव को पूरे ग्रुप की जिम्मेदारी सौंपी। तो ये हो गई वो बात कि क्यों आखिर सुब्रत रॉय सहारा ने ओपी श्रीवास्तव के ही पूरे एम्पायर की कमान सौंप दी, अपने परिवार को नहीं। लेकिन अब सबसे बड़ा सवाल ये है कि क्या ये इन्वेस्टर्स के पैसे वापस मिल पाएंगे? तो उसका जवाब है कि सरकार ने एक ऐसी पॉलिसी बना रखी है, एक पोर्टल बना रखा है जिसके जरिए पच्चीस हज़ार करोड़ जो कि सेबी के पास जमा है उनमें अप्लाई करके वो पैसे लिए जा सकते हैं। इस पोर्टल पर अगर कोई इन्वेस्टर अपने पैसों की डिटेल देकर डॉक्यूमेंट्स के साथ अप्लाई करे तो उसके पैसे वापस मिल सकते हैं। लेकिन हैरानी की बात यह है कि सालों से ये पोर्टल बना हुआ है, अभी तक बहुत ज़्यादा लोगों ने पैसों का क्लेम नहीं किया है। उसकी वजह यह भी बताई जाती है कि ज़्यादातर इन्वेस्टर्स ऐसे हैं जो कि बेनामी हैं और बहुत सारे इन्वेस्टर्स ऐसे हैं जो पाँच रुपये, दस रुपये, बीस रुपये जमा करने वाले रेहड़ी पटरी वाले लोग हैं। उनको ना तो इतनी जानकारी है और ना ही इतनी समझ है कि वो पोर्टल के जरिए इतनी फॉर्मेलिटीज़ पूरी कर सकें और अपने पैसे वापस ले सकें। कई बार इस बात को लेकर प्रदर्शन हुई, मांग हुई कि सुब्रत रॉय सहारा की कंपनी उनके पैसे वापस नहीं कर रही है। ऐसे में कई नोडल ऑफिसर्स खोले गए, कई जगह पर सरकार की तरफ से, कई जगह पर सहारा इंडिया परिवार की तरफ से काउंटर्स बनाए गए कि वहां पर वो लोग अप्लाई कर सकते हैं। बहुत सारे लोगों ने वहां से पैसे वापस भी लिए, लेकिन ये वो लोग थे जो थोड़े पढ़े लिखे थे और उनको इस बात की समझ थी कि काउंटर से पैसे कैसे अप्लाई करके लिया जा सकता है। तो आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इस पोर्टल पर आप अप्लाई कर सकते हैं और इस पोर्टल का पता है सहारा रिफंड पोर्टल के नाम से पोर्टल जाना जाता है, जो कि M O C R E fund C R C S dot G O V dot in, इस पर जा कर के अपने रिफंड के लिए अप्लाई कर सकते हैं। पोर्टल के माध्यम से सहारा ग्रुप की चार सहकारी समितियों, Sahara credit cooperative society limited, Saharan universal multipurpose society limited, Hamara India credit cooperative society limited और stars multipurpose cooperative society limited के निवेशकों को उनका पैसा वापस मिल जाएगा। खास बात यह है कि बाईस मार्च दो हज़ार बाईस से पहले सहारा में निवेश करने वाले लोग ही इस पोर्टल के जरिए रिफंड पा सकते हैं। वो इसलिए भी क्योंकि दो हज़ार बाईस के बाद अगर कोई पैसा जमा कर रहा था तो उसके लिए सेबी ने मना कर रखा था और वो उनका पैसा जोखिम में पहले से ही है। इस पोर्टल के जरिए पैसा वापस लेने के लिए सहारा रिफंड पोर्टल पर निवेशक के पास मेंबरशिप नंबर, जो कि उनका मेंबरशिप सहारा के साथ होगा, जमा अकाउंट नंबर, आधार से link mobile number, deposit certificate जैसे दस्तावेज होने चाहिए। सहारा में फंसे पैसों के लिए क्लेम करने के लिए निवेशक का आधार चालू मोबाइल नंबर से जुड़ा होना भी जरूरी है। साथ ही बैंक खातों से भी आधार का जुड़ाव अनिवार्य है ताकि कोई गलत आदमी पैसे वापस ना ले सके। इसके बगैर निवेशक को पैसा मिलने में मुश्किल हो सकती है, लेकिन ये जो तरीका है अगर वो अप्लाई करेंगे तो आपको पैसे वापस मिल सकते हैं। इसके अलावा कोर्ट में जो सेबी के साथ सहारा इंडिया परिवार का केस चल रहा है, उस केस के निपटारे के बाद भी सहारा इंडिया परिवार इस पैसों को वापस दे सकता है।
दरअसल ये पूरी प्रक्रिया भले ही देखने में आपको बेहद पेचीदा लग रही हो, लेकिन ये वो तरीका है जो सरकार ने अपनाया है ताकि किसी गलत आदमी को पैसे वापस ना मिले और जिसका जायज़ पैसा है उसको पैसे भी वापस मिल सके। और इस सहारा के साथ बातचीत करने के बाद ही ये तरीका इस्तेमाल किया गया था। वो इसलिए क्योंकि सहारा इंडिया परिवार भी चाहता था कि निवेशकों का पैसा वापस मिले, क्योंकि उनको आगे बिजनेस करने के लिए जिस ट्रस्ट की ज़रूरत है उसमें यह भी बेहद ज़रूरी है कि उनके पैसे वापस दिए जाएँ। सुब्रत रॉय सहारा जब तक जिंदा रहे तब तक इस कोशिश में लगे थे कि कानूनी दांवपेच से बाहर निकलते हुए वो निवेशकों के साथ फिर से जुड़ सकें। ऐसे में जब वो जेल में थे या फिर जेल से बाहर आने के बाद तमाम दूसरे चीज़ों में व्यस्त थे, ओ पी श्रीवास्तव ही वो शख्स थे जो तमाम कार्यकर्ताओं और इन्वेस्टर्स के साथ संपर्क बनाए हुए थे। ओ पी श्रीवास्तव लगातार फील्ड में उन लोगों के संपर्क में थे जिनका विश्वास टूट रहा था, जो नहीं चाहते थे कि सहारा इंडिया परिवार से किसी तरीके का मतभेद हो, लेकिन मजबूरी में वो अलग भी हो रहे थे, चाहे वो कर्मचारियों की बात हो चाहे फिर निवेशकों की बात हो। एक बात और ख़ास बात है कि इतने सालों से कानूनी लड़ाई लड़ने के दौरान सहारा इंडिया परिवार के तमाम ऐसे कर्मचारी हैं जिनको महीनों से तनख्वाह नहीं मिली है और कुछ लोगों को पार्ट में पेमेंट भी हो रहा है। कई ऐसे लोग भी हैं जो नौकरी छोड़कर चले गए और कई ऐसे लोग हैं जो मजबूरी में वहां नौकरी कर रहे हैं। लेकिन कहा यह जाता है कि अगर सहारा इंडिया परिवार से आज भी कोई जुड़ा हुआ है बिना पैसे पाए, इस उम्मीद में कि एक दिन पैसे वापस मिलेंगे, तो उसके पीछे भी ओ पी श्रीवास्तव ही हैं। दरअसल ओ पी श्रीवास्तव के भीतर नेतृत्व की ऐसी क्षमता है जिसको देखने के बाद कोई भी उनमें सुब्रत रॉय सहारा की छवि देखता है और ऐसा उस पूरे ग्रुप में कोई भी शख्स नहीं है। लिहाजा जब कमान उनके हाथ में दी गई तो भले ही उनके विरोधी उनके विरोध में बातें कर रहे हों, तमाम तरीके की कानाफूसी हो रही हो, लेकिन एक बात यह भी सच है कि सुब्रत रॉय ने अगर ओ पी श्रीवास्तव का नाम तय किया है तो उसके कारण बहुत ही महत्वपूर्ण है। सबसे बड़ा कारण ये कि अब आगे की कानूनी लड़ाई लड़ने के लिए पूरे ग्रुप में कोई ऐसा शख्स नहीं है जो इतनी मजबूती से लड़ाई को लड़ सके। कानून की जानकारी हो या फिर तमाम चीज़ों की इंटरनल जानकारी हो, वो सिर्फ और सिर्फ जिनके पास है वो है ओ पी श्रीवास्तव। ओ पी श्रीवास्तव ऐसे ही यहाँ पर तमाम सालों से नहीं जुड़े हैं, बल्कि उनकी लगन, उनकी लगातार संस्थान के लिए सच्चाई और उससे जुड़े रहने की कोशिश ही इस बात का नतीजा है कि सुब्रत रॉय सहारा ने अपने परिवार पर नहीं बल्कि उन पर भरोसा किया। हालांकि ये भी माना जाता है कि अगर ट्रस्ट और तमाम दूसरी चीज़ों के ज़रिए निवेशकों और लोगों से जुड़े रहना है और इस संस्था को आगे बढ़ाना है तो सबसे बड़ी ज़रूरत है कि परिवार के किसी शख्स को भी आगे किया जाए, और वो शख्स कौन हो सकता है इस पर बहस या विवाद हो सकता है, लेकिन ज़्यादातर लोगों का ये मानना है कि भले ही रणनीति के तौर पर ओ पी श्रीवास्तव पूरे ग्रुप की हैंडलिंग करें, लेकिन सुब्रत रॉय सहारा की पत्नी स्वप्ना राय, जिनके बारे में एक अच्छी छवि पूरे ग्रुप में ही नहीं बल्कि कानून की नज़र में भी है, उनको भी आगे किया जाना चाहिए, चाहे अभिभावक के तौर पे या मैनेजिंग डायरेक्टर के तौर पर या फिर आगे किसी ऐसे ओहदे के तौर पर जिसपे उनके चेहरे, उनकी पर्सनालिटी, उनके व्यक्तित्व और उनके अनुभव को इस्तेमाल किया जा सके। ऐसा करने से शायद ग्रुप को फ़ायदा ही मिलेगा और सबसे बड़ा फ़ायदा उन निवेशकों का होगा जो कम से कम इस बात की तसल्ली कर पाएंगे कि सुब्रत रॉय सहारा के जाने के बाद कोई ऐसा शख्स है जिसके चेहरे, उसकी पर्सनालिटी को देखकर अभी भी वो तसल्ली कर सकते हैं, भरोसा कर सकते हैं। ऐसे में अगर ओ पी श्रीवास्तव स्वप्ना राय को आगे करके तमाम चीज़ों को हैंडल करने की कोशिश करेंगे तो शायद ज़्यादा सफलता मिलेगी। सरकार और सेबी की चिंताओं के साथ हमारी भी चिंता यही है कि जितने भी निवेशक हैं, जिनमें ज़्यादातर गरीब लोग हैं, उनके पैसे किसी भी सूरत में मिलने चाहिए। और अगर सहारा की भी मंशा यही है तो इस ग्रुप को बंद होने से कोई नहीं रोक सकता, क्योंकि कानूनी लड़ाई भले ही लंबी खिंचे, भले ही ग्रुप पर अभी और आँच आए, लेकिन ये बात तो सच है कि जो निवेशक हैं उनके हज़ारों करोड़ रुपए सेबी के पास सुरक्षित हैं और कोई ना कोई मैकेनिज्म ऐसा ज़रूर निकल आएगा जिससे कि जेन्युइन निवेशकों का पैसा वापस किया सके। अब देखना यह है कि इन सारी स्थितियों से सहारा कैसे निपटता है, निवेशक कैसे निपटते हैं, सेबी और सरकार का क्या रुख रखता है। लेकिन ये बात तय है, आज नहीं तो कल निवेशकों का पैसा सेबी को वापस करना पड़ेगा। अगर वो जेन्युइन हुए तो कानूनी रास्ते से, और अगर जेन्युइन नहीं हुए तो कानूनी लड़ाई लड़ने के बाद शायद तमाम लोगों का पैसा वापस मिल जाए। तो सुब्रत रॉय सहारा के निधन के बाद ग्रुप का क्या होगा भविष्य और कैसे मिलेंगे निवेशकों के पैसे, इस पर यह थी हमारी खास पेशकश। बाकी खबरों के लिए आप देखते रहिए shreshth bharat. नमस्कार।
shreshth bharat पर खबरों से जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं और देखते रहें shreshth bharat.